नमस्कार दोस्तों मैं आसीज मिस्रा आप सभी का विन आई एस के इस उनलाइन प्रेटफॉर्म पर स्वागत करता हूँ आप सभी को जिस प्रगार मालूब है कि हमारी चर्चा भारत की संबैधानिक विवस्था को लेके हो रही थी जो MPPSC Pre-Prixha के Unit 5 के अंतरगत आता है और हमने उसमें कई सारे पहलों पर चर्चा कर ली थी साथ ही मैंने बताया था कि ये जो चर्चा होगी हमारी नाकेबल MPPSC Pre-Prixha के लिए important होने वाली है बलकि राज्यक की जो अन्य पर इक्षायां भी होती है उनके लिए भी महत्पूर होने वाली है और अन्य स्टेट की PCS और केंदरी सेवाओं के लिए भी महत्पूर होने वाली थी तो हमने उसमें कई सारे मुद्दों पर अपनी चर्चा कम्प्लीट कर ली थी हमने सम्बिधान सभा के बारे में चर्चा कर ली थी फिर हमने संगी सासन प्रणाली जो होती है हमारी किस प्रकार उसमें कौन-कौन से अंग सामिल है राष्ट पती और संसत के बारे में अपनी चर्चा को कम्प्लीट कर ली थी और हम उसी चर्चा को आज आगे बढ़ाएंगे और आज जो हमारी चर्चा सुरू होने वाली है वो होने वाली है सर्बोच नियाले को लेके सरवोच नियाले एक अलग से टॉपिक दिया गया है हमारे सिलेबस में हाला कि ये अन्य परिक्षाओं में भी बहुत माना जाना टॉपिक माना जा रहा है और हमेशा चर्चा कभी से रहता है आप नियूस्पेपर में हमेसा सुनते रहे होंगे कि सर्वोच नियाले ने आजिया नियुने दिया, इस नियुने को बदल दिया, सर्वोच नियाले में अपील दायर की गए, तो उन समस्त बिंदों पर कौन-कौन से प्रश्ण बन सकते हैं, उन समस्त बिंदों की हम जानकार के बारे में हमारी बाद चलने वाली है वो है इंद्रा सहानी बाद तो इंद्रा सहानी बाद में आज हमारी चर्चा चलेगी इंद्रा सहानी बाद में आज हुआ कि मंडल हायोग गड़ित हुआ OBC आरच्छन को लेकर और उसने सुझाओ दिया कि 27% आरच्छन OBC को दिया जाए और जब एपी सिंग के सरकार आती है 1989 में तो वह 27% राच्छन को स्विकार कर लेते हैं और केंद्री सेवाओं में 27% अच्छन OBC के लिए रच्छित कर दिया जाता है अब इसी बिवाद को लेके सुप्रीम कोट में आज का दायर की जाती है और इस पर सुनबाई होती है और याज का जो दायर की जाती है इंद्रा सहानी के कि हमारे सीजे थे सीजे आई थे वो थे एमेच कानिया का नाम इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो हमारे पहले जज हुए थे सुप्रीम कोट के स्वतंत्र भारत का जब सुप्रीम कोट 28 जनवर 1950 को बन कर त्यार हुआ था उस समय हमारे जज थे एस जे कानिया उन्ही के पुत्र माने जाते हैं उन्ही के पुत्र थे यह जैसे अभी हमारे जो सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड वो वाई वी चंद्रचूड के पुत्र माने जाते हैं उसी प्रकार से ये भी एच जे कानिया के पुत्र थे 910 जो बेंच थी उसने 6-3 से अपना नीने दिया, 6 पक्ष में और 3 बिपक्ष में अपना नीने सुनाते हैं और 27 परसंट जो आरच्छन था उसको आरच्छन को, OBC आरच्छन को बैद मानते हैं और इसमें संभिधान के मौलिक अधिकार के 16-4 को आधार मना करके याचिका दायर की गई थी ध्यान रखिएगा संभिधान के मौलिक अधिकारों के अंतरगात बिद किसमा संस्ता में लोक सेवाओं में अवसर की समानता के अंतरगत 16-4 सामिल किया गया है जिसमें OBC आरच्छन के संबंद में प्राबधान दिया गया है तो एक यह निना देते समय सुप्रेम कोड ने एक तर्क भी दिया कि यदि किसी भी किसी भी सेवा के दौरान अगर पचास पर्म्षन की आरच्छन सीमा क्रोस होती है आरच्छन सीमा क्रोस नहीं की जाएगी 50% आरच्छन तक ही प्रदान किया जाएगा या उससे कम प्रदान किया जाएगा और राज्य सरकार भी इसका BCS रूप से ध्यान रखेंगी और इसी अधार पे अभी जो हमारी आरच्छन प्रदाना लिए है जो BC को लेकर SCST को लेकर 50% दायरे के नीच सारे राज्यों में यह आरच्छन की सीमा लांग भी जा चुकी है जैसे तमिल नाडु में और उसे आपके अनुसूची नौ में सामिल कर दिया गया था हलाकि यह अलग विसे हो जाता है जो हमारा मूल विसे था है इंद्रसाहनी बाद का तो इसमें हमको यही देखना है कि 27% आरच्छन को बैद स्विकार किया गया 50% आरच्छन की एक लिमिट सिट की गई और साथ ही एक चीज और का प्रावधान किया गया क्रीमी लेयर का OBC के लिए क्रीमी लेयर स्रेंडी का प्रावधान किया गया कि अगर इस स्रेंडी से ज़्यादा किसी ब्यक्त की इंकम पाई जाती है तो वह आरच्छन का हगदार नहीं होगा और भी ध्यान देने बात यहां पर आपको है कि जो क्रीमी लेयर है केबल OBC वर के लिए परदान किया जाता है ना कि SCST वर्ग के लिए SCST वर्ग का क्रीमी लेयर निर्धारित नहीं है और इसी को लेकर काफी समय से बिद्वयवाद भी चलता रहता है कि इनके लिए भी क्रीमी लेयर के निर्धारन किया जाए हलाकि यह अलग भी से है चलिए अपने प्रश्ण पूछे जा सकते हैं लगबग हम इसमें 100 की लगबग प्रश्णों को अपन इसमें पूरा करेंगे और देखेंगे कैसे कौन से प्रश्ण विभीन पर इक्षाओं में पूछे गए हैं और हमको किस प्रकार से अपनी त्यारी को आगे बढ़ाना है तो पहले प्रश संब्धान के अनुच्छे तीन सो अरतालिस के द्वारा किया गया है और यह भाग सत्रह का भाग है भाग सत्रह जो 343 से 351 तक के प्रावधान की बात करता है जिसमें 343 में लिखा है कि भारत की जो राजभास होगी यह हिंदी होगी जो लिपी होगी और देवनागरी होगी हलागी 15 वर्सों तक के लिए अंग्रेजी भासा को स्विकार किया जाएगा लेकिन समय समय पर उसमें परिवितन करके बरतमान में भी उपयोग किया जा रहा है चौमन में जो 44 उसमें जिकरत्शब्य ने एक राजभासा आयोग के गठन के सम्मंद में राश्च्ट्पत की सत्यों के बारे में जिकर जिकर mayलता है अधिके जो भारती सम्विदान के अनुच्छेद 145 है लोग यहां पर झाज़ेंगे क्योंकि 145 में इस सिच का जिकर मिलता है कि जो सर्वोच नियाले की कारे प्रणाली किस प्रकार से चलेगी उसके नियम काईदे 145 के तहद ही तयार किये जाते हैं 145 में ही वर्णित किये गए हैं लेकिन भासा का जिक्र 348 के अंतरगत प्रावधानित किया गया है तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option D कि अगला है सम्वन एक दिक्ता सम्मंधि सर्वोच नियाले का नियन निम्डिकित में किस से सम्मंदित है भारती दंड सहिंता की धारा दयन भारती सम्विधान का निच्छे 377 भारती सम्विधान का निच्छे 288 या उप्रोक्त में से कोई नहीं आपने सुना होसे कि 2018 में एक निनय सम्वन एक सम्मंद में दिया जाता है और वह जोषैं और हesarता है дело g t q q q q अगर फ बात कर Common है ज्यान रखेगा लेंगिक अलप संख्यक समू है ये तो अगर ऐसे प्रशन पूछ ले जाए कि लेंगिक अलप संख्यक में कौन सामील होते हैं तो LGBTQ सामील होंगे जिसमें L का मतलब होता है लेस्बियन G का मतलब होता है गे B मतलब होता है बाई सेक्सवल T का मतलब होता है Transgender और Q का मतलब होता है Cure तो यह इसके अर्थ होते हैं और भारती दंड सहिंता की धारा 370 के तहाद इसको क्या कर दिया गया था? अप्राक्तिक योन संबंद को अवैद घोसित कर दिया गया था जो 370 के तहाद एक प्राभधान मिलता था तो हलाकि इतना important question नहीं है पर अगर माल लिजे इस प्रकार की चीज़े आपसे पूछ ली जाती है तो आप इसको जबाब देने के लिए त्यार रहे हैं इसका सही जबाब क्या हो जाएगा option 1 अगला है उच्टम नियाले ने निमलिकित में से किस मामले में पाया केंद्री अनिवेशन साखा एक पिजराबंद तोता है हमारे option है railway ward रिस्वत मामले में विनीत नाराइडी बना मभारास संग मामले में 2G spectrum घोटालाबाद में या कोईला आवंटन घोटालाबाद में तो CBI की बात हो रहे है CBI अभी काफी चर्चा कभी से रहा है इस के तरीक दें एक में सोने की पिजरे में बंद तो ता किसको सह घ्यान रखेगा शरोजन आइडी ने राज जिपालकी लिए कगा था त्यान कशार ने की यह लिक देता हूं ताकि अपकर दोता नें दियान रखे गए यह जो मामला था Supreme Court के पास गया था, आवंटन घोटाला बाद के दौरान यह सब्द प्रदान किया गया था Supreme Court के दौरा. तो यह भी एक इंपोर्डन कोईला अवंटन कोईला बिवाद बहुत चर्चा में रहा था, कोईले के जो खानन छेतर था उसके निलामी के संबंद में ये विवाद आयता गोटाला किया गया था अगले आते हैं हाली में भारत की संसन ने तीन तला कानून पारिद करके भारत के सरवोच ने आले के किस वर्स के विनीर्ण एको समर्थन दिया जिसने तीन तलाक तलाक विद्दत को असम बैदानिक बना दिया था हमारे ऑप्सन है 2011, 2013, 2015, 2017 या उप्युक्त में से कोई नहीं है उप्युक्त में से एक से अधिक ये प्रशन विहार PSC की द्वारा पूछा गया था आपको इसके आदार पे उत्तर को बताना है और ये हाली में प्रशन पूछा गया था, 2011 में जहां था कि याद कर पा रहा हूं तो पूछा गया था तो 2017 में सर्वोच नियाला एक निन्ने देता है कि तलाक विद्दक असम बैदानिक प्रक्रिया है जो आपके सरीयत कानून के ताहद लागू की जाती है इसको ही आधार बनाके 2019 में भारत सरकान ने एक कानून बनाया मुस्लिम महिला विवाह संरच्छन अधिनियम 2019 आप दिया है कि यह 271 का जो नीने दिया गया था आप ध्यान दिजिए गयी यह जो केस था यह था साइरा बानो केस के आधार पर सप्रीम कट की तलाक सबानी में से यह और जीयोंकर माधियम से तलाक सं 오ुं से यह सरकार को निदेश दिया गया था तो सरकार ने 2019 में इसके सम्मन्द में कानून त्यार कर दिया जो क्या कहलाया मुस्लिम महिला विवास अन्रच्छन अद्नियम 2019 त्ये पूरी चर्चा इस प्रश्ण पर हुई हमारा इसको उत्तर हो जाएगा ऑप्शन D 2017 अगला है लोग के हित बाद मुकदमे के संकल्पना का उद्गम देश है हमारे ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया ऑप्शन B भारत ऑप्शन C UK या ऑप्शन D USA लोग हित बाद मतलब जन ही त्याच का इसको ही पब्लिक इंट्रेस्ट लटीगेसन भी बोलते हैं पी आई येल आप सामाने भासा में क्या बोलते हैं पी आई ऐल का अगर सामाने भासा में आपके अर्थों का निराकरनट किया जा यहाँ पर तो ऐसा समझे कोई गरीब व् उस चीज का समाधान हो जाए तो समाज में व्यापक प्रहा उसका पढ़ेगा तो उसके संबंद में याज का कहां पर दायर की जा सकती है सुप्रीम कोट या है कोट में ध्यान दियेगा सुप्रीम कोट में कहीं भी याज का दायर की जा सकती है उसके आधार पे सुप्रीम वाली संकल्पना है तो यह संकल्पना मूल रूप से आपके USA में आई थी और भारत में प्रमुख जज हुए जो पी एन भवगाती और भी आरे क्रिश्णन उनके नित्विट में यह संचालन किया गया अगला प्रशन है इसका उत्तर होगा option D USA अगला प्रशन है भारत में न्याइक सक्रेता संबंदित है प्रतिबद्ध न्याइपालिका से जनहित याचिका से न्याइक पुनरो लोकन से या डी न्याइक सुतंद्रता से बड़ा ही अच्छा सा प्रशन है आपको फसाने के कारियों को करने के लिए सक्षम होती है अपने कारियों को कर नहीं पाती है या फिर ऐसा च्छेतर जहां पर विध़ाइका कारियों का क्या करती है अगे रहके कारियों diese को सक्रेत sharing और इसी का एक एक एक्स्ट्रीम लेवल होता है जिसके बारे में आपने सुना भी होगा अभी कुछ दिनों पहले जब 2018 में एक केस होता है कि SCST एक्ट में सुप्रीम कोट कुछ निर्देश देता है और उसके लिए काफी मात्रा मी विरोध होता है जो अति सक्रियता का उधारन था वो सरकार से उपर रहे करके कानून बनाती है इसके अतरिक एंजे ऐसी जब असमवैदानिक गोज़ित किया गया था उसके दोरान भी ऐसी बाते उठ थी कि जो अपनी पोज़ित कर अधश नियाई। यह का प्रक्रिया है यह एक पहल है और नियाउक प्रक्रिया की Japonित के दोरान पानी जाती है। नियाईक नवाचार बोल सकते हैं इसको या एक नियाईक नवाचार है । तो देखे यहां नाइक सक्रेता का आर्थ मैंने बता दिया और इसका सही उत्तर जो होगा वो गया जनहित याचिका से अगला प्रशन है यहां किस ने कहा कि नियाइक सक्रेता बाद को नियाइक जोखिम बाद नहीं है दिसके सरी जबाब हो जाएगा नियामूर्ती A.S. आनंद ने अधे कि कई बार कथन पूछ लिया जाता है विविन परिछाओं में ऐसे कथन पूछा गए थे सम्मिधान सभा के बारे में लेके या फिर हमारे भारती सम्मिधान को लेके ऐसे ही एक बिहार PCS परिक्षा में यह प्रस्ण पूछा गया था किस ने न्यापालिका के सम्मन्द में यह बात कही थी तो इसका सही उत्तर था AS आनंद AS आनंद के अगर बात करें तो यह हमारे 29 क्रम के CJI थे और इनके कारेकाल 1989 से 2001 के बीज था तो 21 सदी के जो पहले जज माने जाएंगे अगर प्रश्ण पूछ लिया जाए ऐसा कि 21 सदी के CJI जो चुने गए थे वो कौन थे तो कौन थे आपके न्यामूर्ति AS आनंद अगले प्रश्ण पे आते हैं PIL है Public Interest Litigation, Public Inquiry Litigation, Public Investment Litigation, Private Investment Litigation तो इसका सही जवाब हो जाएगा Public Interest Litigation आपको इसके बारे में बता ही दिया गया है कि कहां से इसका प्रारम माना जाता है USA से अब भारत में PN भगवती और बियार कृष्णन के नित्रत में इसको लाया गया था बंगाल का एक केस था उसके समंद में 1979 में सबसे पहले इसको प्रस्तुत किया गया था आपके पिएन भगवती के माधियम से अगला प्रस्थ जनेच का PIO कहा पर प्रस्तुत किया सकती है के विभिल भारत के सर्वत्ट अस्याले में के वाल राज्यों के फिर्जुके उच्छ नाल्एम में इसको दायर किया सकता है यह अधिकार आपके न्यालाई पे है कि उस शीज को सुइकार करे कि नहीं करे न्याईपारीका के पास बहुत सरे ऐसे पियाईयल दायर की जाते थे जैसे ऐसे होता था खिक कि किसी वेग्टिके कहे घर से कुछ चोरी हो गया वह भी पियाईयल कर दिया कि मेरे मुंढ़ अधिकार का की सिर्भ देते हैं उसके समंद में हम एक नियम कोड में नियमा वली तेयार की उस और देखा जाएगा पहले कि पियार की गया उसका नियाय च्छेतर कितना व्यापक है। उसका अगर PIL को स्विकार कर लेंगे तो इसका कितना व्यापक परिणाम पड़ेगा उस आधार पर PIL को स्विकार किया जाता है बरतमान में। अगले प्रश्पे आते हैं, निम्लिकेत कत्नों पर विचार कर सही उत्तर निम्लिकूट की सहायदा से चुनिए, कथने जनितियाज का जन सहयोगी नागरिकों को नियाले तक जाने की सुकृति देती है, कारण जन सहयोगी व्यक्ति उस व्यक्ति के लिए नियाय मांग सके, ज जो किसी कारण से नियायले तक पहुँच पाने में असमर्थ है, हमारे option है A और R दोनों सत्य हैं और R A का सही स्पस्टि करण है, B A और R दोनों सत्य है परंतु R A का सही स्पस्टि करण नहीं है, C A सही है परंतु R गलत है, तो D A गलत है परंतु R सही है, तो देखिए मैंने जैसा कि आप सब भी को अभी बताया कि जन ही त्याज का होती कि है तो जन ही त्याज का जनसयोगी नागरिकों को न्याले तक ले जाने की स्विकृति है तो ये भी बात सही है कारण क्या है कि उसको न्याय तक पहुंद सुनिशित करना है तो दोनों चीजे क्या हो रही है सही हो रही है और इस पस्टी करण भी आपको R के माध्यम से मिल रहा है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा option A, A और R दोनों सत्य है और A का सही स्पस्टी करण प्रस्तुत करता है अगला है भारती न्याइक विवस्ता में जब जनहीत याचिका को सामिल किया गया उस समय भारत के मुख्ष नियाधिस कौन थे बड़ा ही अच्छा सा प्रस्ण है क्योंकि ऐसे प्रस्ण आज कल PSC में ट्रंड हो जुका है जैसा कि अभी 2022 के मैंस पर इच्छा में पूछा था कि PSR मॉंबई मामले के दौरान जो CGI थे वो कौन थे उनिस सो चौराने में कौन थे तो ऐसे प्रस्ण पूछे जा सकते हैं तो यहीं पर यह है कि जब काईल दायर की थी 1979 में मैंने आपको बताया जैसा कि हुसाइन आरा केस ध्यान दीजेगा हुसाइन आरा केस था हुसाइन हुसाइन आरा केस 1979 में पी अन भगवती ने के दौरान जायर की गई थी अवक बताना है उस टाइम पे आपके मुखे न्यादिश कौन थे हमारे आप्सन हैं M हिदायत उल्ला वाई वी चंद्रचूड पी अन भगवती या A.S. आनंद जल्दी से कमेंट कर दीजे तो इसका सही जवाब हो जा कारेकाल रहा है वो हमारे भारती न्यायपालिका में सरवाधिक कारेकाल रहा है सरवाधिक कारेकाल लगबग 7 वर्षो का कारेकाल रहा था और 1978 से 1980 के बीच तक इनका CGI के रूप में कारेकाल रहा है अभी इनके ही पुत्र आपके D.Y. चंद्रचूड जिक्या है हमारे CGI है तो बाइवी चंद चुड इसका सही option हो जाएगा कुछ लोग दिमाग में आ रहा होगा कि P.N. भगवती तो P.N. भगवती जो थे 1973 में CGI नहीं बलकि एक Chief Justice जो Justice of India जो Supreme Court के नियाधिस चुने गए थे मुख नियाधिस यह बाद में चुने जाते हैं पचासी के बाद चुने जाते हैं तो इसका सही जबाब जो हो जाएगा क्योंकि 1989 में पहली बार पेस किया गया था P.I.L. उस टाइम पे जो CJI थे हैं पर पूछा है कि मुख नियाधिस कौन था ध्यान दीजे कि यहां पर पू अगला है जन हित याचिका की सुरूद किसके दौरा की गई? संसेदी एक्ट के दौरा, संभयधानिक संसोधन के दौरा, नियाधिक पहल के दौरा एए उप्रोक में से कोई नहीं तो आपने कभी क्या देखा है ऐसा सुना है क्या कि PIL के सम्मंद में कोई संबैदानिक प्राबधान लिखा हुआ है तो ऐसा नहीं लिखा हुआ है कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ है संबैदान में अगला है निम्रिकित कत्नों पर विचार कीजिए, न्यायमूर्थ वी आर कृष्णा ऐयर भारत के मुख्य न्यायमूर्थी थे, न्यायमूर्थ वी आर कृष्णा ऐयर भारती ये न्यायक सेवा में लोग हितियाचका के प्रजनकों में से एक माने जाते हैं, उबित कत्नों म जब हम सर्वोचिन्याले पढ़ते हैं, तो उसमें हम एक बार पूरी लिस्ट पढ़ते हैं, कि अभी 50 जो हमारे CGI हुए हैं, उन 50 में से किसका कौन सा नाम है, कब उनका साचन काल रहा है, और कौन से छेतर से वो बिलॉंग करते हैं, यह चीज हम normally जब सर्वोचिन्याले नहीं थे, बलकि यह क्या थे, एक न्याय धीस थे, न्याय धीस थे, पहला कतन हो गये गलत, दूसरा कतन क्या कहता है, कि न्याय मूर्ती वियार कृष्ण ऐयर भारती न्यायक सेवा में लोक हित याचिका के प्रजनकों में से एक माने जाते हैं, तो यह बात बिल्कुल सही ह क्योंकि P.N. भगवती और B.R. कृष्ण ऐयर इन्हीं के नेतितम में P.I.L. सबसे पहले 1979 में डायर की गई थी, तो हमारा जो कथन 2 हो जाएगा वो सही है, अर्थात हमारा उत्तर होने वाला है option B. केबल 2 सही है, अगले प्रशने, मद्यप्रदेश उच्छ न्याले के निम M.P. P.S.C. 2020 में पूछा जा चुका है, और उसी आधार पर आपको उत्तर देना है, नियायमूर्ती A.K. पतनायक, नियायमूर्ती R.B. रवींद्रन, नियायमूर्ती A.K. माथुर, तो इसका सही जबाब हो जाएगा, option C, नियायमूर्ती A.K. जब अब उच्छ न्याले के संबन्द में जो भी प्रश्न बनते हैं, उसमें हम इस आधार पर भी प्रश्न बनाएंगे, कौन से C.J.I. या जो हमारे C.J. थे, Chief Justice of Madhya Pradesh थे, वो कौन से सुप्रीम कोड के जज़ बने थे, या सुप्रीम कोड के मुख्छ न्यादीश बने थे, अभी आपने नाम सुना जाता है, इसके अतरिक एक और लोहाटी जी का नाम सुना होगा, जिस्टिस लोहाटी, जो आपके गुना से संबन्द रखते हैं, और इनकी हाली में क्या हुई है, मृत हुई है, तो ऐसे कुछ और प्रश्न बन सकते हैं, उनके संबन्द में हम सारी बाते करेंगे, और कौन प्रदेश हाई कोट के मुख्य नियादिश थे, इसको लिख देते हैं, 1989 से, इनकी सो तिरानले की में, अगला है, निम लिकित में से कौन चौथी महीला जज, जिन्हें अपरेल 2010 में भारत के उच्टम नियाले में नुक्त किया गया है, तो यह ज़्यादा प्रेस्ट इंप ज़्यादा मिस्रा होगा, जो उस टाइम पर नियुक्त हुई थी, तो यह हमारे लिए अभी उत्ते इंपॉर्डन नहीं है, अभी आप एक चीज इसमें ध्यान दीजेगा, कि बरतमान में, बरतमान में, जो 33 जज हैं, 33 जज हैं, उसमें कौन-कौन महीला है, कौन-कौन मही है, और दूसरी बात, हमको एक चीज और तयार करनी पड़ेगी, कि 1950 से लेकि अभी तक जितने भी जज बने हैं, उन में से, जैसे फातिमा बीबी का आपने नाम सुना होगा, फातिमा, बीबी पहली जज मानी जाती है, पहली जज थी भारत की नया पालिका में, जो सुप्र इंद्रा होगे, इंद्रसानी होगे, ऐसे जज जज जो हैं, आपके सुप्रीम कोट की जज बन चुकी हैं, तो इस प्रकार आपको एक लिस्ट बना लेनी है, कौन-कौन सी महिला हैं, जज रह चुकी हैं, और अगर इस प्रकार से प्रशन पूछ लिया जाए, तो आप उसक का पाडिया, HL दत्तु, रंजन गो गई, N.V. रमणा, दीपक मिस्रा, HL दत्तु, T.S. ठाकूर, जगदीश सिंग, खेहर, तो देकि यहाँ पर हमको क्या करना है, कि हमको यहाँ पर Elimination Method का प्रयोग करना है, जिससे क्या होगा, कि हम चीजे क्या है, सॉल्व कर लेंगे, तो जैसे Option C की अगर बात करें, तो रंजन गो गई, आपके दीपक मिस्रा के बात बने थे, तो यह बाला करम क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, इसके अतरीत के अगर K.G. आपके जो जज रहे हैं, वो आपके 2000 और 2000 के टाइम पे रहे थे, फिर BP सिनहा, BP कर SR 10 ये भी बहुत पुराने माने जाते हैं, जो इसका सही जवाब होगा, वो है, HL दत्तु जो आपके 2014 से 2015, TS ठाकुर 2015 से 2017, और जगदीज सिंग खेहर ये 2017 में, 2017 में ही थे, दो महीने के ल सही क्रम जो एकदम बैठ रहा है, जो इसके प्रशन के अनुशार सही उत्तर होगा, वो होगा, ओप्सन D, अगले प्रशन पर आते हैं, भारत के पूर्व मुख नियादिस, अस्वंध विष्णू चंद्रचूट के संबन्ध में, कौन सा है कौन से कथन सही है, वाई वी च कौन से कथन सही है, हमारे उप्सन है, एक दो और तीन, एक और दो, एक और तीन एक ये केवल दो, तेखी ये प्रशन पूछा गया था, 36 गड़ PCS में 2021 में, 36 गड़ PCS परिच्छा 2021 में पूछा गया था, देखिए, ये मैंने बात आपसे बता दी थी अभी, कि ये सोलवेक जाल माना जाता है, और इनकी नियुक ती नीलम संजीबा, रेड़ी ने की थी, ये बात भी बिल्कुल सही है, तो हमारा सही जबाब हो जाएगा, ऑप्सान ए, एक और दो, तीन, तीनों सही है, अगला प्रशन है, TDSAT के निन्यों को चुनावती दी जा सकती है, ट्राइ, हा इसका नाम मुझे फुल फॉर्म याद नहीं आ रहा है, तो TDSAT ऐसा समझे कि जो दूर संचार विभाग होता है, उसके समंध में, जो ट्राइ होती है, ट्राइ, उनिस संताने में इसका गठन किया गया था, आपके दो हजार, एक में, उनिस संताने में गठन किया गया था, और ट्राइ के आधीन इस अधिकरण के स्थापना की गय थी, जो डिजिटल संबंधी विभाद होते हैं, डिजिटल इकरण संबंधी विभाद होंगे, और उसके संबंध में नेटवर्किंग संबंधी, मोबाइल फोन के संबंध में जितने भी विभाद होगी, इसका सुप्रीम कोर्ट में, जिसका सही जबाब हो जाएगा, ऑप्शन सी, हाई कोर्ट तथा सुप्रीम कोर्ट में, सबसे कम अबद के लिए भारत के मुख नियाजिस कौन थे, राजेंद मल लोड़ा, एस राजेंदर बाबू, गोपाल बलो पटनायक, कमन नरायन सिंग, यह ब सिंग, जो केबल आपके सत्रा दिनों के लिए CGI बने थे, 1900 इंचानने में, 1900 इंचानने में यह बने थे, केबल सत्रा दिन के लिए, आगे चलते हैं, इंदरा सहानी बनाम भारत संग मुकदमे में, सरवोच न्यालय का नियनायक किस विशे से सम्मंदित है, सरकारी नोकरियों में अन्य पिखड़ाबर का आरचन, मूल ठाचे का सिद्थान, अन्सुचित जात्य के प्रमोशन में आरचन की श्विक्रती, अन्सुचित जंजात का आरचन को बढ़ाना, उप्यक्त में से कोई नहीं है, उप्यक्त मैं से एक से अधिक, लिए इंद्रा सहानी बनाव भार बेंच थी और MH कानिया उस समय क्या थे आपके CGI थे यही चीज हमने डिस्कस की थी और यही चीज यहाँ पर आ गई है तो हम इस चीज को solve लिए तो हमारा सही उत्तर हो जाएगा आपसा ने सरकारी नोकुरियों में अन्य पिछड़ा बर्ग का आरच्छन अगला प्रशन है दे अगले प्रश पर आते हैं निम्लिकित कत्नों पर विचार कीजिए, भारत का उच्तम नियाल है भारत के राष्टपति को विदियत्वत अथ्यों के विषयें पर सलाह देता है, अब इसके सम्मंद में लिखे गए हैं, स्वाप्रेरन पर ब्यापक लोक हित के विषयें में, यदि वहाँ ऐसी कोई सलाह म कोट है, उससे आप परामर्श मांग सकता है, उसे के सम्मंद में लिखा हूँ है, तो यहां पर बोला है कि नियायपाली का कैसे जवाब दे सकते हैं, तो बोल रहा है स्वाप्रेरन से, मतलब स्वयम से ही, तो क्या नियायपाली का अपने आप जाके राष्टपति को ऐसा कानून बनाऊ, ना की राष्टपति को देगी, फिर यदि वहाँ ऐससे कोई सलाह मागता है, तो यह बाड़ बिलकुल सही है, कि जब राष्टपती इस प्रकार से कोई सलाह मागेगा, तब ही आपका सुप्रीम कोट इस प्रकार की सलाह दे सकता है, विदिक विसन में तो द दे सकता है या नहीं भी दे सकता है मगर अगर जम मागेगा तभी उस पर ऐसी करवाही करेगा तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा केबल दो अर्थाद B क्रम के जो हमारा उत्तर है वो केबल सही है मैं भारत के सम्विधान के प्रति सची विश्वास सची निष्ठा रखूँगा भारत के संप्रभुता या मखंड़ता को बनाये रखूँगा अपने पद के करतव्यों का निर्वान करूँगा सम्विधान और कानून की रच्छा करूँगा यह सपत ली जाती है भारत के रा की सपत किस प्रकार से होगी तो राष्ट पति या उसके द्वारा नियुक्त किसी व्यक्ति के समक्ष सुप्रीम कोट का नियाधिस क्या करेगा इस आधार पे अपनी सपत को ग्रहन करेगा यहाँ पर राष्ट पति नहीं हो सकता है राष्ट पति तो संविदान के रच्छन औ को नहीं मिल रहा है इसके तरिक अगो प्रधान मंत्री परिशाद की बात आती तो वह पदें गोपनियता की सपत लेते हैं तो यह यहाँ पर उत्तर क्या हो जाए रहा भारत के मुखनियादीस द्वारा अगला है भारत के सरवोची नियाले का परामर्श दात्री अधिकार से प्रियुक्त होता है कि वह सारजनिक महत्तों के कानूनी या तथ्यात्मक मामलों में राष्ट मत्री को परामर्श दे सकता है सभी संबैधानिक मामलों में भारत सरकार को परामर्श दे सकता है विदिक मामलों में प्रधान मत्री को परामर्श दे सकता है या उप्युक्त सारजनिक महत्यों के कानूनी या तथ्यात्मक मामलों में राश्टपती को परामर्स देगा किसके तहट? नो 6143 के तहट 143 का खंड एक खंड जो दो है उसके तहट राश्टपती जब भी लोग हित के बिसाय में सारजनिक मामलों के बिसाय में या फिर विधिक मामलों के बिसाय में इससे कोई परामर्स मागता है तो उसको देने के लिए बाद दे भी है और अबाद दे भी है तो कुछ मामलों में बाद दे है और कुछ मामलों में अबाद दे है अगला प्रस्वन है भारत का उच्छितम न्याल है कानून या तत्थ के मामले में राष्ट्रपति को परामर्स देता है अपनी पहल पर तब ही जब वह ऐसा परामर्स के लिए कहता है तब ही जब मामला नागरिकों के मूल अधिकारों सम्मंदित हो या तब ही जब मामला देश की एकता और खंडता के लिए खतरा पैदा करती हो तो इसका सही जबाब हो जाएगा option B तब ही जब वह है ऐसे parameters के लिए कहता हूँ तेकि एज चीज आपको याद हो रही होगी तो यहीं पर आप सारी practice कर लिए ताकि आपको कहीं पर और जाने की जरूरत ना पड़े और इसके सम्मझ में अगर कोई भी प्रशन पूछा जाता है तो आप उसको deal कर लिजे और ऐसे parameters कई बार Supreme Court ने दिये भी हैं जैसे आपने नाम सुनाओं का राम मंदिर का मामला भी काभी चर्चा में रहा था तो 1913 में राम मंदिर के सम्मझ में राष्टपति ने से सुझाओं मागा था हला कि Supreme Court ने उसके लिए मना कर दिया था इसके आते जो कोला घोटाला था 2G स्पेक्टरम घोटाला था 2G स्पेक्टरम घोटाला मुखरूप से उसके सम्मंद में भी परामर्स मागी गई थी तो ये बात होगे कि इसके सम्मंद में आपके राष्टपति के परामर्स जो Supreme Court है उसके परामर्स दातरी 6 अधिकार की सम्मिधान के अंतर गत उच्चतम न्याले से विदि के प्रश्ण पर राय लेने को किसका अधिकार है उच्चतम न्याले से विदि के प्रश्ण पर प्रधान मंतरी को, राष्ट पति को, किसी भी उच्च न्याले को या उप्युक्त सभी को तो इसका सही जवाब हो जाएगा राष्ट पति को अगले प्रश्चिपे आते हैं भारती संभी धान के किस अनुच्छेद के ताहत सर्बोच न्याले भारती नागरिकों के मौली अधिकारों को सुरच्च पतायन करता है 74, 56, 39 तो इसका सरी जवाब हो जाएगा ऑप्सन डी, अनुच्छेद, 32 जो किसकी बात करता है संभी धानिक उप्शारों की बात करता है और अगर किसी व्यक्तिक के मौल अधिकार का हनान हो रहा है तो न्याले के पास अपनी क्या लगा सकता है गुहार लगा सकता है उसके पास अपनी याच्छिका दायर करवा सकता है और याच्छिका के दोरान न्याले पांच प्रकार की रिट जारी कर सकती है पांच प्रकार की रिट अब वो रिट कौन कौन सी है सुलनीजे, यहाँ पर लिखने में थोड़ा टाइम चला जाएगा बंदी प्रत्यक्षी करण अधिकार पिछा, परमादेश प्रतिसेद और उत्परेशाण यह जो पांच रिटे हैं, वो सुप्रीम कोट उदारा मुलिदिकारों के हरनन के सम्मंद में जारी की जा सकती है तो कई वारी यह जो रिटे होती हैं, उनके अंग्रेजी ताम को देकर भी प्रशन पूछे जा सकते हैं हलाकि इसके सम्मंद में प्रशन बनाया भी गया है तो आप से आगे मिलेगा भी विधाई सकतियों की संघी सूची में समाविष्ट किसी विषय के सम्मंद में भारत के उच्टम न्याले के अधिकार छित्रों को बढ़ाने का अधिकार दिया गया है व्हारत के राष्टपति को भारत के मुख्य न्याय मूर्थ को आप्सन C संचत को या विद्याय और कमपनी कारे मंत्राले को तो इसका सही जबाब हो जाएगा आप्सन C भारत की संचत को यह जो बिवस्था दी गई है आर्टिकल 138 के तहत पदान की गई है साथ ही अगर किसी भी उच्चतम न्याले कि अगर जो उनका छेत्रा दिकार है उनको बढ़ाने के लिए कोई प्रावधण करती है संसर तो वो प्रावधान दिया गया है आपके 149 के तहट ध्यान दीजेगा 149 के तहट अगर 169 के बढ़ाने की बात की जाएगी जो म लाएगा क्या आटिकल 138 कि तहथ अगला है भारती संभिधान का अभिवावक तो नहीं तो है मतलब इसका अभिवावक कौन है भारती संभिधान का राष्टपती में लोगसभा में सर्भोच नियाले में या कर्दी मंदल में तो इसका सभवाब हो जाएगा option C सर्बोच नियाले में अभी यहां पर confusion आपको नहीं हो रहा होगा क्योंकि बड़ा easy से लग रहा है अगर मान लिजे आपर संसद लिख लिया होता राष्ट्मति लिख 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 होता तो फस जाते हैं पर आप ध्यां दियेगा इसको सही उत्तर हो जाएगा सरवोच नियालय। समय समय पर सरवोच नियालय इसके व्याख्या करता रहता है। R कथन A का सही व्याख्या है A और R दोनों सही है पर र कथन A का सही व्याख्या नहीं है A सही है किन्तो R गलत है A गलत है किन्तो R सही है तो देकि यहां अनन निकात होता है कि केवल इसी को अनन मतलब मूल रूप से केवल इनी को तो क्या कोई कानून बनता है तो उसकी संबैधानिक व्याख्या के संबंद में केबल सर्बोच नियाले का अधिकार है, हाई कोट को नहीं है क्या, हाई कोट को भी है तो ये कथन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है दूसरी बात बिल्कुल सही है कि सर्वोच न्याले को संदच्छक कहा गया है तो हमारा इसका सही जवाब हो जाएगा option D कि A गलत है और R सही है अगला है संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है राष्टपति, attorneys general of India, लोग्सवाद्यक, या सर्वोच न्याले तो इसका सही जवाब हो जाएगा सर्वोच न्याले भारत में नियामित कानून की अधिके यहां पर जो प्रशन है थोड़ा सा सम्विधान में भारत में न्यायक प्रणाली अभी अगर देखा जाए तो सम्विधान पर तो आधारित है लेकिन उसके लिए एक कानूनी उचित प्रक्रिया भी होती है उसके लिए कानून भी होता है लेकिन यहां पर प्रश्ण है कि मूल न्यायक प्रणाली किस पर आधारि तो पताई इसमें सही जवाब क्या होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा, अप्सन B, बिद के समक्स समानता, कि अधिकार को भागतीन से हटा कर संविधान में अन्यत कहीं रखे, ऐसा क्यों कहा गया कि ये चीज़ अगर करेगी तो उसको संविधानी के असून निगोशित कर दिया जाएगा, तो अनुच्छे 13-2 में, ध्यान दीजेगा, अनुच्छे 13 के खंड 2 में, यह प्राभधान मिलता है कि यदि कोई भी संसद बिदी बनाती है, संसद कोई कानून बनाती है, या कानूनों में संसोधन करती है, और उसमें यह पता चलता है कि उसमें मूल अधिकारों के विशह पे कमी हो रही है, उसमें कमी हो रही है और फिर उसके अधिकार का हनन हो रहा है, तो वो सारी चीजे क्या हो जाएंगी, सून निगोशित हो जाएंगी, या संवैधानी खोशित हो जाएंगी, तो ये जिक्र तेरा दोम मिलता है तो बिद का समख समानता क्या है? एक मौलिक अधिकार है इसको हटाया नहीं जा सकता है इसको नियून नहीं किया जा सकता है हगला है सरवोच नियाला है एक संगी नियाला है माना अधिकारों का संरच्छक है संभिधान का अंतिव विवेचक है सिविल न्याले है उप्युक्त में से कोई नहीं है उप्युक्त में से एक से अधिक तो इसका सही हो जाएगा जवाब अप्सनी उप्युक्त में से एक से अधिक क्योंकि देखें संघी न्याले है ये बात बिल्कुल सही है हमारे यहां के जो न्याले है वो संगी न्याले का भाग है मतलब केंदर का न्याले है उपर से माना अधिकारों का संड़च्छक है सही बात है जब किसी माना अधिकार का हनन होता है तो सुप्रीम कोड पर आज का दारक्त दायर की जा सकती है सम्विधान का अंति विवेचक है तो ये भी बात सही है सिबिल नियाला है तो सिबिल नियाला की इन्वाई भी ये करता है तो उसके नियमों के तहट ये सिबिल नियाला की सक्ति भी प्राप्त है इसको तो इसका क्या हो जाएगा एक से अधिक उत्तर सही हो जाएंगे न्याइक पुनर्व लोकन प्रचलित है केवल भारत में, केवल U.S. में केवल यूके में, भारत, U.S. दोनों में तिसका सही जवाब हो जाएगा उपसंडी, भारत और U.S. दोनों में ये प्रणाली प्रचलित है देखने को मिलती है नीचे दो कथन दिये गए है अभी कथन A, भारत में न्याइक पुनरिच्छन का छेत्र सीमित है कारण, भारती संबिधान में कुछ उधार की बस्तुए हैं, सही उत्तर का छेन नीचे दिये गए कूट की सहायता से करें, कूट है option A, A और R दोनों सत्य है और R A का सही स्पस्टिकरण है option B, A और R दोनों सत्य है लेकिन R A का सही स्पस्टिकरण नहीं है C, A सही है तथा R गलत है या D, A गलत है तथा R सही है तो ध्यान से पढ़िए अभी कथन क्या कहता है कि भारत में नियाइपणुर्ण का च्छे थर सीमित है तो यह बात सhी है कि नहीं बिलकुल सही है यह बात सही है कि हमारे नियाइपणुर्ण के लिए जो सरवेष चिन्याले की सकते है औelson सीमित है सब्सक्राइब करते हैं कि सब्सक्राइब भारते और इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या देखिए इसका सही उत्तर हो जाएगा A और R दोनों सत्य है लेकिन R A का सही स्पस्टी करण नहीं है क्या बताईए कि जो कारण है ये इसका स्पस्टी करण दे पा रहा है क्या नहीं अगर ऐसा होता कि जो नियाइक पुन रच्छन है क्य मैं कि छीवार कि इसका सखाई कि जवाब हो जाएक बीदिदोर स्थापित प्रक्रिया का प्रावदान हमने जापां के संभधान से लिया था जापान से और इसके सम्मन्द में कई सारे आपके न्याइक नेने भी दिया गया था जैसे एके गोपालन बाद 1950 ये किसे सम्मन्दित था बिद द्वारा इस्थापित प्रक्रिया से ही सम्मन्दित था अगला है भारत के संबिधान के संदर में निमलिकत कत्नों पर विचार कीजिए किसी भी केंद्री भीद को सम्मन्दानिक रूप से अवैध घोजित करने की किसी भी उच न्याले को अधिकारिकता नहीं है दूसरा भारत के संबिधान के किसी भी संसोधन पर भारत के उच्टम न्याले द्वारा प्रस्ण नहीं उठा जा सकता है उपिक्त में से कौन से कधन सही है केवल एक केवल दो एक और दो दोनो ना तो एक ना ही दो तो देखिए जब भी कोई केंदरी कानून बनेगा उसके संब्मन में संबैधानिक रूप से अवयद घोसित करने का अधिकार उच्टम न्याले को प्राप्थ होता है ध्यान लिजिएगा प्राप्थ होता है यहाँ पर लिखाया अधिकारिकता नहीं होगी लेकिन इनको प्राप्थ होता है और मान लिजिए कोई भी जो कानून बना है उसको असंब्यधानिक घोसित कर दिया गया है हाई कोट के माध्यम से तो उसके सुनबाई कहां पर की जा सकती है सुप्रीम कोड में तो सुनभाई कतव अधिकार मिल रहे ना इनको अवेद घोसित करने का अधिकार तो मिल रहे तो यह बात क्या हो जाती है गलत हो जाती है पिर दूसरा अगर बात करें कि भारत के संभिधान संसोधन के किसी संसोधन पर भारत के उज़ितम न्यालय द्वार प्रश्न नहीं उठा जा सकता है तो ये बात भी क्या है गलत है इसके सम्मन्न में न्याइक समिक्षा की जा सकती है तो दोनों का थनक गलत हो जाएंगे तो हमारा उत्तर हो जाएगा अगला है नीद्वार प्रादा की जा सम्मई धानी इसका जबाव हो जाएगा यदि कोई कानून या आदेश संभिधान के विप्रीत हो तो उसे असंभिधानी गुशित करना यही उद्देश होता है आपके न्याइक पुनरव लोकन का अगला है भारत का संभिधान अपने मूल ठाचे को संभबाद पंदे निरपेच मूल अधिकारों तथा लोक तंद्र के रूप में बरिभासित करता है दूसरा है भारत का संभिधान नागरिकों की सुतंद्रता तथा उन आदर्सों जिन पर संभिधान अधारित है कि सुरच्छा है तो नियाइक पुनरव लोकन की व्याख्या करता है वेवस्था करता है सुरी ध्यान दिजेगा यहाँ पर वेवस्था लिखा है उपेक पत्व में से कौन सा यसे सही है केवल एक केवल दो एक और दो दोनों ना तो एक ना ही दो इसका सही जबाब हो जाएगा देखें जो पहला सब्द है कि भारत का संविधान अपने मूल धाचे को संखबाद पर पेच मूल दिगात अथ लोकतने के उपे परिभासट करता है तो आप बचाओ कहीं पर संविधान में ऐसी परिभासद देखने को मिलती है क्या मूल धाचे के संव atenות में नहीं बल्कि इसकी परिभासद समय समय पर इसमें कौन-कौन से तत्तु सामिल होंगे, इसके व्याख्या कौन करता है, सरवोच न्याले, तो पहला जो कताने गलत हो गया, दूसरी बात जो कहे रहा है कि नागरिकों के सुतंता का अगर हनन होता है, तो उस पर कोई कानून बना है, तो न्याइक पुर्णो करन की सकती प् बिधियों और कारिपालिका के आदेशों की समवेधानिक्ता के विशाय में प्राख्यापन करने का न्याइपालिका का अधिकार, विधानमंडल द्वारा निर्मित बिधियों के प्रज्ञान को प्रस्नगत करने का न्याइपालिका का अधिकार, न्याइपालिका का सभी व नीचे लिखी हुई है यह बात कही न कहीं तरक बोंड प्रतीप नहीं हो रही है क्यूंकि ऐसी विवस्था हमारे संबधानिक विवस्था के नरूप मिलती ही नहीं है हमारे सर्वोच चैनले में ऐसी कोई नियमा वली दी ही नहीं गी है बलकि यह सी जरूर है कि विधियों दिए गए आदेसों के पुनर्व लोकन के बारे में निम लिखित में से कौन सा कथन सही है भारत के रास्टपत की ऐसे नीणे आदेस के पुनर्व लोकन का अधिकार प्राप्त है तो यहां पर सही कतन पूछा गया है देखिए भारत के राश्टपति को ऐसे नीनेयो आदेस का पुनरव लोकन का अधिकार है तो ऐसी बात नहीं है हमारे यहां बीटो जरूर प्रदान की गई है लेकिन उसको पुनरव लोकन का अधिकार प्रदान नहीं किया गई जा गया है आपके सुप्रीम कोट को फिर उच्दम नियाल है अपने द्वारा सुनाए गए निन्या आदेश को पनुड़ोकन के सक्ति प्राप्त है तो ये बात बिल्कुल सही है और हमारा उत्तर भी यही होगा क्यों इसको उदाहरन आपको देखने के मिलता है जैसे गोलकना बाद में 1967 में सुप्रीम कोट ने ये कहा कि मौली कद्दगारों पे संसोधन नहीं किया जा सकता है फिर 1973 में केसवा नंद भारती वाद आता है उसमें ये कह देता है कि आपके मौली कद्दगारों में संसोधन किया जा सकता है लेकिन मुलभुट धाचे को ठेस पहुँचा बिना तो अपने ही निने को बदल दिया तो यह सकते कि इसको प्राप्त है आपके उच्छ तम नियाले को ते यहां पर इसका सही जवाब क्या हो जाएगा ऑप्सन भी तो दोस्तो यह जो हमारी पूरी चर्चा हुई वो भारत के सम्मिधानिक विवस्ता के अंतरगत जो सरवोच नियाला है उसके सम्मन्द में कौन-कौन से प्रश्ण मने हैं उन पर हो गई है आगे हम इसी चर्चा को अपनी कांटिनुई करेंगे और आप हमारे साथ जुड़े रहे और इसको जाद जाद लोगों तक पहुचाने का प्रयास कीजिए तब तक के लिए नमस्कार